हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? छोटी मोटी भूख हो या फिर कुछ tasty खाने का मन हो, इंस्टेंटली आपको कुछ बनाना है, बेसन सूजी मैदा नहीं खाना चाहते हैं तो बहुत ही tasty नाश्ता बनाएँगे आज हम। तो यहाँ पे दो मैंने मीडियम प्याज मिक्सी में कट करके डाल दिए हैं, एक बड़ा सा आलू इसे भी रफली चॉप करके मिक्सी में डालेंगे हम। फिर इसमें डालेंगे हम दो हरी मिर्च, अपने हिसाब से अगर मिर्च ज़्यादा खाते हैं तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अब इसको पीस देंगे। तो बहुत ही बढ़िया ये आप देख सकते हैं हमारा ये प्याज और आलू का बैटर तैयार हो गया है। इसको साइड में रखेंगे। अब एक लेंगे पैन, इसमें डालेंगे हम चावल का आटा 100 ग्राम ले लिया है मैंने, यानी एक कटोरी लिया है। फिर आधी कटोरी इसमें सूजी ले ली है। आप सूजी नहीं डालना चाहते हैं तो इसमें कोई ज़रूरत नहीं सूजी डालने की, सूजी से थोड़ा सा crispy nashta बन जाएगा आपका, टेस्ट अच्छा आएगा। फिर हरा धनिया, जीरा, लाल मिर्च पाउडर और इसमें डालेंगे गरम मसाला। फिर लेंगे यहाँ पे छाछ, ये आधा लीटर छाछ है, आप जितनी यूज होगी उतनी यूज कर लेंगे इसमें। तो अब इसे डाल के इसका बैटर बनाएँगे हम। थोड़ा थोड़ा ही इसे ऐड करेंगे, इकट्ठा ऐड नहीं करना है। इस तरीके से इसे मिक्स करेंगे, लम्स वगैरह इसमें नहीं पड़ने चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले और आप वीडियोस देख पाएँ। अब जो हमने बैटर बना के तैयार किया था आलू प्याज का, वो मैं इसमें मिक्स कर दूंगी और अच्छे से इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि आलू प्याज का बैटर और चावल का आटा हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर इसमें डाल देंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। नमक हमने बाद में इसलिए ऐड किया है क्योंकि हमें पता चल जाएगा कि कितना टोटल बैटर हमारा है, उस हिसाब से नमक हम इसमें डाल देंगे। तो अब एक देख सकते हैं परफेक्ट बैटर हमारा तैयार है। अब लेंगे एक पैन हम, उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। मैं सरसों का ऑयल यूज कर रही हूँ, आप कोई भी ऑयल यहाँ पे ले सकते हैं। पर छोटी चम्मच डालना है इसमें सरसों के दाने यानी मस्टर्ड सीड्स, और उसके बाद में इसमें थोड़े से कड़ी पत्ते डाल देंगे हम। ये ड्राई है, फ्रेश यूज कर सकते हैं आप। फिर जो बैटर हमने तैयार किया वो इसमें डालेंगे। फ्लेम को मीडियम कर लेंगे ताकि हमारा बैटर जले ना। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये थोड़ा सा बैटर ज़्यादा है, पैन छोटा है तो थोड़ा संभल के मिक्स करना पड़ेगा और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और डो की फॉर्म में हमें इसे लाना है इस तरीके से। ये डो की फॉर्म में आ चुका है। एक मिनट के लिए और इसे करेंगे, फिर अब फ्लेम को बंद कर देंगे, ठंडा करेंगे इसे। यहाँ पे एक मैंने थाली ले ली है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, ग्रीस कर देंगे इसको। फिर जो हमने ये तैयार किया है बैटर, इसको इसमें डाल देंगे, अच्छे से फैला देंगे इसे। अगर आप इसे फैलाना नहीं चाहते हैं तो इसे इकट्ठा करके आप गोल शेप दे सकते हैं, कोई भी शेप दे सकते हैं। मैं इसे इस तरीके से फैला लूँगी। जब ठंडा हो जाएगा ये पाँच से सात मिनट में पंखे के नीचे आराम से ठंडा हो जाता है। फिर इसके पीसेस कट कर लेंगे हम। तो अपने हिसाब से आप शेप साइज पीसेस बना सकते हैं यहाँ पे। और इसको मैं बर्फ़ी की शेप में कट करूँगी। आप ट्रायंगल में कर सकते हैं, आप इसके गोले बना सकते हैं, बोल्स बना के तैयार कर सकते हैं।
इस तरीके से तो परफेक्टली इसको हम कट करेंगे। बहुत ही tasty नाश्ता बनके तैयार होता है और बहुत जल्दी 15 मिनट के अंदर, बल्कि 10 मिनट के अंदर आप बना के इसे सर्व कर सकते हैं। स्वादिष्ट बनता है, बहुत बढ़िया बनता है क्रिस्पी। और आलू प्याज का बहुत बढ़िया कॉम्बिनेशन है, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इसका। तो हमारे पीसेस तैयार हैं, आप चाहें इन्हें डीप फ्राई करें और चाहे इन्हें आप हल्का ऑयल डाल के रोस्ट कर लें, मर्जी है आपकी। बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार हुआ है। अब इसे हम फ्राई करेंगे। मीडियम हॉट ऑयल में हमें इसे फ्राई करना है। इस तरीके से सारे मैं पीसेस डाल दूँगी और थोड़ी देर तक इन्हें टच नहीं करना है, जब इन पर एक कोटिंग हो जाएगी। लगभग एक से डेढ़ मिनट बाद इसे हम एक एक करके पलट देंगे। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही tasty नाश्ता बनके तैयार होता है। आप इसे बना के ज़रूर खाएं, ट्राई करें। बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होता है। और कितना गोल्डन करना है आपको, डार्क गोल्डन करना है या फिर लाइट ब्राउन करना है, जैसा आपको करना है उतना आप इसको फ्राई करें और फिर इसे हम निकाल लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया पीसेस हमारे तैयार हैं, आप देख सकते हैं। तो अब यहाँ पे बना रही हूँ बहुत बढ़िया स्पाइसी चटनी। दो टमाटर कट करके डाल दिए हैं मैंने, एक प्याज बारीक कट करके डाल देंगे, हरी मिर्च डालेंगे दो से तीन, हरा धनिया डालेंगे, नमक डालेंगे और पीस के बहुत ही tasty बढ़िया सी चटनी तैयार कर ली है। परफेक्ट नाश्ता, परफेक्ट स्नैक्स तैयार हैं आपके chawal ke aate के। आलू और प्याज का बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा इसमें। तो ज़रूर बताएँ कि रेसिपी कैसी लगी है। शेयर करें वीडियो को, लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत ही स्पाइसी चटनी है और बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी सा नाश्ता है। फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में एक बिल्कुल नई tasty और इजी रेसिपी के साथ। Bye bye, take care.